नमस्कार, स्वागत है आपका India Ki Baat में। मैं Abhisar Sharma, मेरे साथ हैं भाषा और उर्मिलेश, और आज तीन मुद्दे जो हम आपके सामने लेकर आए हैं। शहादत और भारतीय जनता पार्टी की बेशर्मी। जी हां, कश्मीर में हमारे तीन वीर शहीद होते हैं, मगर दिल्ली में प्रधानमंत्री Narendra Modi पर पुष्प वर्षा जारी रहती है। मुद्दा नंबर दो, इंडिया गठबंधन करेगा नफरती anchors का बॉयकॉट। और मुद्दा नंबर तीन, Shahrukh Khan की फिल्म आई है Jawan, उसके राजनीतिक संदेश पर BJP और Congress आमने सामने हैं। हम बात करेंगे फिल्मों के राजनीतिक संदेश के बारे में। मगर हम शुरुआत करना चाहेंगे दोस्तों आज की बड़ी खबर। आप जानते हैं कि कश्मीर में एक आतंकवादी मुठभेड़ में हमारे तीन वीर, एक कर्नल, एक मेजर, एक डीएसपी जो हैं वो शहीद हो जाते हैं। पूरा देश उससे सख्ते में है, मगर दिल्ली में प्रधानमंत्री Narendra Modi पर पुष्प वर्षा जारी रहती है, जबकि इस पुष्प वर्षा को वो स्थगित कर सकते थे, मगर कोई मौका नहीं छोड़ती है BJP जो है वोट को लेकर। दूसरी तरफ संसद का जो सत्र हो रहा है उसके अंदर चुनाव आयोग के पर कैसे काटे जाएं उसकी भी जमीन तैयार हो रही है। ये तमाम मुद्दे हैं दोस्तों। क्या है इस मुद्दे का पंच? शुरुआत उर्मिलेश के साथ।
देखिए, मैं समझता हूं कि अगर भारतीय जनता पार्टी आज विपक्ष में होती और यूपीए का शासन होता, कश्मीर में हमारे जवान शहीद हुए होते इस भयानक स्थिति में, अगर यूपीए का प्रधानमंत्री, यूपीए के बड़े नेता पुष्प वर्षा अपने ऊपर करा रहे होते, तो टीवीपुरम और भारतीय जनता पार्टी टूट पड़ते उन पर, सरकार पर, सत्ता प्रतिष्ठान पर। लेकिन आज कोई कहने वाला नहीं है। सवाल आम जनता उठा रही है, लेकिन मीडिया खामोश है।
भाषा, क्या है इस मुद्दे का पंच?
अभिसार, एक बात साफ है, लाइट कैमरा एक्शन से और फ्रेम से मोदी जी किसी भी सूरत में बाहर आना पसंद नहीं करते। जब पुलवामा हो रहा था तब वो जिम कॉर्बेट में थे, और जब ये घटना हो रही थी तब उन पर पुष्प वर्षा ही नहीं हो रही थी, BJP के तमाम लोग उन्हें एक एक करके गुलाब पेश कर रहे थे, गाना बज रहा था, जश्न का माहौल था। यह दरअसल बताता है कि उनकी जो राष्ट्रभक्ति है, जवानों के प्रति प्रेम है, देश के प्रति प्रेम है, वह क्या है। उन्हें अपने अलावा किसी और से प्रेम नहीं, ये जो फ्रेम है ये बता रहा है। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि इस देश में राष्ट्रवाद, देशभक्ति शब्द का अगर किसी ने नुकसान किया है तो वो BJP ने किया है। जी हां, पुलवामा में सरकार की नाकामियों पर अगर आप सवाल करते हैं तो आपको देशद्रोही बता दिया जाता है। भाजपा की एक खासियत है कि किस तरह से मुद्दों को और उसकी दिशा को भटका दें, अपनी जवाबदेही के बजाय विपक्ष और सवाल पूछने वालों पर दोष मढ़ा जाए। मैं उस नजारे पर विश्वास नहीं हो रहा था। वाकई बहुत यहां बेहतरीन बात कही है उर्मिलेश जी ने कि सोचिए अगर 2014 से पहले नजारा होता, टेलीविजन स्क्रीन पर आधे स्क्रीन पर होती पुष्प वर्षा और आधे स्क्रीन पर उन्हें उनका जो अंतिम संस्कार किया जा रहा है।
जी।
आप टेलीविजन की निगाह से देखिए कितना पावरफुल विजुअल है। वो टीवी पुरम जो टीआरपी के लिए मरा जाता है, इस इस तस्वीर से भी आपको टीआरपी मिलती, मगर इस कदर कायर है ये मीडिया कि वो मुद्दा ही नहीं उठाना चाहता। मगर सबसे शर्मनाक, प्रधानमंत्री क्या जानते नहीं थे लोग इस तरह से शहीद हुए हैं?
नहीं, और देश के देश के गृह मंत्री वहां मौजूद हैं, जिनको कायदे से उस समय तुरंत मौके का, क्योंकि उस समय मुठभेड़ चल रही थी।
अरे मुलतवी कर देते भाई। हम्म।
आप ये देखिए कि मुठभेड़ भी खत्म नहीं हुई थी, लोग मारे गए थे, उनकी खबर आ गई थी, और ठीक उसी समय जो व्यक्ति मारे गए हैं उनका बेटा आ रहा है देखने के लिए उनकी डेड बॉडी, और इस तरफ चल रही है पुष्प वर्षा। ये जो कॉन्ट्रास्ट है अभिसार, यह बता रहा है कि दरअसल भारतीय जनता पार्टी को अपनी प्रशंसा, अपना चेहरा, और मोदी जी को खास तौर से मैं ये भूल नहीं सकती हूं कि किस तरह का गाना बज रहा था नेशनल हेडक्वार्टर में उनके, और गाने में बिल्कुल वो राजा की तरह आ रहे हैं, प्रवेश कर रहे हैं, कैमरा सारे के सारे लोग वहां पर हैं और गृह मंत्री हैं।
हम्म। हम्म हम्म
जिस गृह मंत्री को इस बात पे चिंता और जवाबदेह होना कि ये कैसे हो रहा है, कौन लोग हैं जो मारे जा रहे हैं, उसी कश्मीर में, और सिर्फ कश्मीर नहीं, मणिपुर में एक आपका सिपाही मारा जाता है।
हम्म बिल्कुल, मणिपुर में भी हुआ।
अब मणिपुर जल रहा है, मणिपुर में आपका एक सिपाही मारा जा रहा है, यहाँ मुठभेड़ चल रही है, यानी मुठभेड़ खत्म नहीं हुई, थोड़ा इंतजार कर लेते, अरे जो आपके लोग हैं तमाम वो कल की जगह आज आ जाते, परसों आ जाते।
हम्म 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 हम्म
लेकिन दिक्कत ये है, Modi ji light camera action से इतना मोहग्रस्त हैं कि उनको लग रहा था कि इस जश्न में कैसे खलल डलेगा।
हम्म बिल्कुल संवेदनहीनता की तमाम हदों को पार कर दिया जाता है। और न सिर्फ ये उर्मिलेश जी, देखिए BJP की एक और खासियत है, जब पुलवामा हुआ था तो क्या मुद्दा था हमारे सामने कि इतनी बड़ी आतंकवादी घटना, जबकि आपको याद है फ्रंटलाइन की रिपोर्ट की 11 चेतावनियां मिली थी। आर्मी के उस वक्त के चीफ जनरल बिपिन रावत से सवाल किया गया था, सर ऐसा इंटेलिजेंस आ रही है कि बड़ा आतंकवादी हमला हो सकता है। उन्होंने कहा हम सब तैयार हैं। मगर न सिर्फ नैरेटिव को बदल दिया मीडिया के जरिए, बल्कि जो सवाल पूछ रहे थे उन्हें देशद्रोही बताया जा रहा है। यानी कि इस देश में कल्पना से विचित्र हो रहा है BJP के शासन में।
देखिए, सच पूछा जाए तो 2014 से लेकर के और 2023 के आज के दौर के बीच भारत की सत्ता राजनीति में ऐसा लगता है कि उसका एक अंतःपुर है। अंतःपुर मैं इसलिए कह रहा हूं कि उसके ये जो सत्ता संरचना है ये कैसे ऑपरेट करती है, कैसे ये काम करती है, इसकी अगर परत दर परत खुले तो मैं समझता हूं कि हैरतअंगेज सच्चाइयां सामने आएंगी।
हम्म। हम्म।
पुलवामा के बारे में दबी जुबान से बहुत सारी बातें कही जा चुकी हैं इस देश में।
हम्म। हम्म।
मैं एक जर्नलिस्ट हूं, बिना ठोस प्रमाण के, बिना ठोस तथ्य के मैं पब्लिक प्लेटफॉर्म पे कुछ बात नहीं कह सकता, लेकिन सतपाल मलिक तो वहां के लाट साहब थे और लाट साहब ने क्या-क्या बातें कही हैं हाल में रिटायरमेंट के बाद, और
हम्म। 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 बिल्कुल।
तमाम एक्स आर्मी ऑफिसर्स बोल चुके हैं,
जी हाँ, एक्स आर्मी ऑफिसर्स ने बातें कही हैं।
हाँ। हम्म।
पुलवामा अपने आप में मिस्ट्री है कि despite of request from top officials क्यों नहीं उनको हवाई जहाज दिए गए,
हम्म। हम्म। बख्तरबंद गाड़ियां तक नहीं दी गई, चलिए हवाई जहाज ना दी।
नहीं दी गई। बहुत सारे सवाल आते हैं, मैं उन सवालों पर नहीं जाऊंगा, लेकिन आज का जो आपका स्पेसिफिक सवाल है कि देखिए मोदी जी की जो सरकार है, ये जो घटना कश्मीर में कल हुई, साउथ कश्मीर में आमतौर पे हाल के दिनों में इस तरह के हमले नहीं हुए थे।
हाँ, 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 ठीक है। हम्म।
आमतौर पे जम्मू में जो राजौरी पुंछ का इलाका है वहाँ पे ज़्यादा इस तरह की घटनाएं हो रही थी। इस घटना के बाद स्तब्ध रह जाना चाहिए था सरकार को कि ये हो कैसे गया, ये क्या हो गया।
हम्म। हम्म।
लेकिन अगर आपका कार्यक्रम मान लीजिए निर्धारित था कि जी ट्वेंटी में आपकी कामयाबी पर आपका अभिनंदन किया जाना है, आप तत्काल मुलतवी कर देते।
हम्म। हम्म। ठीक है।
सरकार ये करती नहीं है, ऐसा नहीं है कि पहली बार होता।
हम्म।
आप मुलतवी करके दो दिन बाद करा लेते अपना अभिनंदन।
हम्म। हम्म।
अभी पार्लियामेंट सेशन आने वाला है, उसी में करा लेते,
ठीक है। हाँ, ठीक है,
उसमें होगा ही।
होगा ही, मैं मैं समझता हूं उसमें जरूर होगा।
ठीक है। हाँ, हाँ।
लेकिन इस घटना के बाद उसी समय ये कराना, मैं समझता हूं कि ये न केवल अशोभनीय है, बल्कि मैं तो ये भी कह सकता हूं कि ये बेशर्मी है।
हाँ। हाँ। हम्म। भा-, भाषा मेरे को लगता है ये वोटों की भूख है। क्यों इन्होंने कार्यक्रम रखा उस पर भी हमें गौर करना पड़ेगा, क्योंकि समानांतर तौर पर विपक्षी गठबंधन इंडिया की बैठक हो रही थी।
जी
BJP नहीं चाहती थी कि उसे किसी तरह का कवरेज मिले, इसलिए प्रधानमंत्री पर पुष्प वर्षा किया जाए तो वो विजुअली अपीलिंग है, मगर इमोशनली, इमोशनली इंसानियत की निगाह से, ह्यूमैनिटेरियन, अ, निगाह से ये कितना संवेदनहीन है।
जी हम्म, और सारा मीडिया। और देखिए एक बात, हाँ,
सिर्फ इसलिए, एक मिनट, सिर्फ इसलिए कि आपको विपक्ष को दबाना है, आपका वो आयोजन होता गया।
हम्म,
बिल्कुल।
और देखिए, लेकिन मुझे लगता है कि इस बार इनसे चूक हो गई। अगर आप इंडियन एक्सप्रेस देखिए, अगर आप टेलीग्राफ देखिए, दोनों ही जगह, दोनों ही जगह ये खबरें बड़ी पैमाने पर फ्रंट लीड हैं कि इस तरह से, और जवानों का मारा जाना, इंकाउंटर चलते रहना।
हम्म, हम्म,
अभी सर ये सोचिए, ये पहली बार शायद इस देश के इतिहास में हुआ होगा कि एक एनकाउंटर चल रहा है और आपके देश के प्रधानमंत्री और गृह मंत्री जश्न में, आ, शामिल हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
मुझे तो तस्वीर देख के लग रहा था कि ये नीरू वाली घटना है कि रोम जल रहा है और वो बांसुरी बजा रहे हैं।
बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म,
यहाँ तो सारे के सारे लोग अभिनंदन में लगे हुए थे।
हम्म, बिल्कुल।
ऐसा लग ही नहीं रहा था कि देश में इतना बड़ा संकट आपका खड़ा हुआ है।
भाषा ये इसलिए, एक मिनट, ये भाषा इसलिए हो रहा है क्योंकि BJP जानती है कि मीडिया इसे कवर नहीं करेगा। जैसे हमने कार्यक्रम शुरुआत में कहा, अगर यही 2014 से पहले होता तो आधे स्क्रीन पर जश्न हो रहा होता
बिल्कुल। तुरंत तुरंत।
लेकिन देखिए लेकिन देखिए लेकिन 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 वही मैं कह रही हूँ अभिसार, यहाँ पे मामला थोड़ा इनका गड़बड़ा गया क्योंकि टीवी चैनल्स को भी मजबूरन मजबूरन बहुत दिल में तकलीफ हुई होगी, लेकिन वो स्क्रीन दिखाना पड़ा जहां पर वो जो जवान मारे गए उनके परिजन आ, क्योंकि वही सोचिए तीन चार मिनट का अंतर है दोनों घटनाओं में जो हो रही हैं, लाइव एनकाउंटर चल रहा है, उसको भी आप आ, मिस नहीं कर सकते।
और आधे स्क्रीन पर पार्थिव शरीर। हम्म। हम्म। हम्म।
तमाम अखबारों के लिए ये सबसे बड़ी खबर हुई। लेकिन आप जो कह रहे हैं वो जरूर है कि इंडिया गठबंधन की जो बैठक है वह तो हाशिए में चली गई, और हमने इससे पहले भी देखा है इसी तरह का आयोजन हुआ, भव्य दिव्य घोषणाएं हुई।
हम्म। हम्म।
ये पार्लियामेंट का जो सेशन होने जा रहा है ठीक उसी समय होता है जब इंडिया गठबंधन की बैठक हो रही होती है।
हम्म हम्म। मुझे लगता है उर्मिलेश जी, ये एक किस्म की निर्दयी, निर्मम, ये ब्रूटल politics है कि हमें अपना लक्ष्य किसी भी कीमत पर हासिल करना है, चाहे जवानों की शहादत हो, कुछ भी हो, हमें वो मंजर दिखाना है जहां देश के महाराजा का स्वागत हो रहा है, पुष्प वर्षा हो रही है। और हकीकत यह भी है कि इन्होंने एक ऐसा वर्ग बना लिया है जो उसकी वाहवाही करता है। नौ साल का ये प्रयास है, उसी का परिणाम तो है ये।
देखिए देखिए ब्रूटल जो ये ब्रूटैलिटी है वो हर जगह दिखाई देती है, इस ऐसे मौके पर दिखाई देती है।
हम्म
इसके अलावा आपके देश में कोई जश्नी माहौल है, कोई बहुत बड़ा उत्सव हो रहा है, कोई बहुत बड़ा समारोह हो रहा है, आप अपने शहर के गरीबों को ढक देते हैं।
हम्म
आप जहाँ जहाँ उनकी उनकी जहाँ कॉलोनियाँ हैं, जी हाँ जी हाँ जी हाँ, आप उनको ढक देते हैं, कहीं सीमेंटेड दीवार खड़ी कर देते हैं, कहीं आप ग्रीन बड़ी सी पट्टियां लगा देते हैं, पर्दे लगा देते हैं।
यस। और एक नहीं दो बार, पहले ट्रंप और अभी जी ट्वेंटी। हम्म
ये पर्देदारी क्यों भाई? आप गरीबी तो ख़त्म करते नहीं, तो गरीबों को ढक देते हैं।
हम्म
क्या दो लोगों को, दुनिया भर के लोगों को मालूम नहीं है कि भारत में हंगर इंडेक्स क्या है भारत का?
हम्म
लोगों को मालूम नहीं है कि भारत ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में कहाँ खड़ा है? पूरा जो मीडिया आया था जी ट्वेंटी के कवरेज के लिए ही, यूरोपियन कंट्रीज का, अमेरिका का या दूसरे और देशों का, उसने लाइव कवरेज किया है, उनके टेलीविजन चैनलों ने किया है, उनके अखबारों ने छापी है रिपोर्ट दुनिया भर के बड़े बड़े अखबारों में, जिनकी बहुत क्रेडिबिलिटी है पूरी पूरी दुनिया में।
हम्म ठीक है। हम्म हम्म
उन लोगों ने भारत की गरीबी पर भी कहानियां बनाई हैं और ये भी बनाई है कहानियां कि कैसे मोदी जी के पूरे के पूरे प्रचार में इस जी ट्वेंटी का आयोजन ढक गया उनके प्रचार से, और जो लोग थे शहर में उनका आना जाना
हम्म हम्म ठीक है।
ले,
सब कुछ ठप कर
हाँ
लेकिन
दिया गया था।
हाँ
अभिसार मुझे लगता है कि ये जो फ्रेम है, ये फ्रेम ये बता रहा है कि मोदी सरकार गले तक या यूं कहिए सर तक अहंकार में डूबी हुई है।
हाँ हाँ हम्म हम्म हम्म
कल के आप उनका विजुअल देखिए, वो जो अहंकार है, जो इस तरह से वो ऊपर देख रहे हैं जब फूल उन पर गिराए जा रहे हैं, जो गाना चल रहा है, तो ये देख के ऐसा लग रहा है कि आप लोकतंत्र की जगह पूरी तरह से अंदर से मान चुके हैं कि आप एक राजा हैं और राजा का मन आज जश्न करने का है।
हम्म हम्म ठीक है ठीक है। मैं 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 इससे पहले कि अगले मुद्दे का रुख करूं, बहुत संक्षिप्त में आपसे जानना चाहूंगा कि कम से कम सोनिया गांधी जी ने खत लिखा था, उसका नतीजा यह हुआ कि आखिरकार इन्हें बताना पड़ा कि भाई जो विशेष सत्र का एजेंडा क्या होगा, मगर एक बार फिर उस विशेष सत्र के एजेंडे में भी चुनाव आयोग के जो आयोग, आयुक्तों की जो नियुक्ति से चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को बाहर निकालना, जिसपे सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, वो जाहिर हो रहा है।
जी सुप्रीम कोर्ट के फैसले को हाँ, पलटना उसको।
यानी कि एक बार फिर हर चीज वोट के लिए।
जी भाई देखिए, हर चीज वोट के लिए है और हर चीज वोट में 100% अपने लिए गारंटी का पूरी तैयारी की है।
ठीक है,
और मुझे ये एक जरूर संक्षेप में मैं कहना चाहूंगी अभिसार, ये जो मुद्दे आए हैं इनके अलावा भी कुछ बड़ा घटित होने की तैयारी है जो हम सब देखेंगे, लेकिन चुनाव के लिए, वोट के लिए और खासतौर से इलेक्शन कमीशन को पूरी तरह से मुट्ठी में कैद करने की घोषणा कर चुके हैं।
ठीक है। अब अब हम रुख करेंगे अपने दूसरे अहम मुद्दे का। जैसे कि आप जानते हैं कि एक तरफ पुष्प वर्षा हो रही थी और दूसरी तरफ इंडिया गठबंधन की बैठक हो रही थी और इसमें एक बड़ी चीज सामने उभर कर आई, और वो बड़ी चीज क्या थी कि 10 नफरती anchors को बॉयकॉट किया जाएगा और कहीं ना कहीं नफरती न्यूज चैनल्स पर लगाम लगाई जाएगी। मगर बड़ा सवाल यह कि क्या इससे समाज के अंदर जो नफरत है, Godi Media जिस तरह से जहर फैला रहा है, उस पर लगाम लगेगी? क्या है इस मुद्दे का पंच? भाषा,
अभिसार, ये देर आयत दुरुस्त आयत वाली कहावत लगती है मुझे चिरतार्थ होते हुए। इंडिया को ये पहल पहले उठा लेनी चाहिए थी और साथ ही साथ यह भी कहना चाहिए था कि हमारी जितनी सरकारें हैं, राज्य सरकारें, इन तमाम चैनलों को कोई विज्ञापन नहीं देंगी, अखबारों को विज्ञापन नहीं देंगी और नफरत फैलाने वाली वेबसाइट्स का भी बायकॉट करेंगी। अगर ऐसा होता तो यह एक ठोस रणनीति होती, लेकिन इसे किए बिना इस मीडिया पर प्रेशर वो नहीं डाल सकते। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच साफ है कि जब तक Godi Media की हरकतों के कानूनी परिणाम नहीं होंगे, उसके लीगल कॉस्ट नहीं होंगे, फाइनेंशियल कॉस्ट नहीं होंगे, क्योंकि ये लोग सिर्फ पैसे की भाषा समझते हैं, जब तक वो कीमत नहीं चुकाई जाएगी, विपक्ष जो भी फैसला करेगा वो आधा अधूरा होगा। उर्मिलेश जी, क्या इस मुद्दे का पंच?
अभिसार, आपने जो अभी बात कही उससे मैं एक हद तक सहमत हूं, लेकिन मैं इसको और आगे बढ़ाकर कहना चाहता हूं कि देखिए, ये कुछ एंकरों की समस्या नहीं है जो भारतीय मीडिया का चेहरा इतना बदशक्ल हुआ है। ये इंडिविजुअल्स की सम, की समस्या नहीं है, ये संस्थागत समस्या है। ये मीडिया के अंदर जो आपको कुरूपता, विरूपता, जो भी आप कह लीजिए, जो भी आपको गंदगी दिखाई दे रही है भारतीय मीडिया में आज, खासकर टीवीपुरम में, ये टीवी की संस्था में है, मीडिया के संस्थान में है, और उसका निराकरण मैं समझता हूं कि संवैधानिक स्तर पर किया जा सकता है, राजनीतिक स्तर पर किया जा सकता है, पब्लिक स्फीयर के जरिए यानी लोक जीवन के जरिए किया जा सकता है। इसके लिए बड़े राजनीतिक मोबिलाइजेशन की जरूरत है, समझदारी की जरूरत है।
नहीं, मगर अभी कुछ देर पहले हम इस बात पे लिए चर्चा कर रहे थे उर्मिलेश जी कि यही अगर 2014 से पहले का मंजर होता तो आधे स्क्रीन्स पर न्यूज चैनल्स जो हैं वो प्रधानमंत्री की पुष्पवर्षा दिखाते और आधे स्क्रीन्स पर हमारे सैनिकों की शहादत। यानी 2014 से पहले मीडिया थी जो सवाल उठाती थी। तो इसका अर्थ यह है कि हमारे सामने एक ऐसी राजनीतिक फोर्स है जिसके दबाव, जिसके डर, जिसके धमकाने के चलते ये लोग रेंग रहे हैं। मुद्दा वही है, मुद्दा BJP और उसका डर और दबाव है। तो क्या उसको हम जो एक बड़ा मुद्दा जो आप बनाने की कोशिश कर रहे हैं ये जायज है?
बिल्कुल इसलिए जायज़ है कि उस दौर में भी हमने मीडिया को देखा है, उस दौर में भी जब Congress रिजीम में ही मीडिया लगभग आ, आ, उसके जैसे कहते हैं ना कि आ, राजा के एक बीन बजाने पर डांस करते हैं लोग ना, उस तरह से डांस करता था। हमने इमरजेंसी का दौर भी देखा है।
अब
लेकिन
नहीं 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 नहीं, लेकिन
इमरजेंसी तो बहुत पुरानी हो गई सर।
नहीं मैं
लेकिन उर्मिलेश जी नहीं,
इमरजेंसी में भी देखिए जो अखबार, yes मैं वही बोल रहा था,
Indian Express first page black निकालता था,
नहीं नहीं
हाँ
आज किसी की हिम्मत है निकालने की?
हाँ
नहीं नहीं मैं मैं नहीं नहीं मैं ये कह रहा हूँ कि आज भी टेलीग्राफ जो है कम
नहीं निकाल सकता।
हम्म हालांकि एक बार आपने मुझे बहुत खुशी
से कम एक अखबार तो है, एक अखबार तो है।
उसका चैनल, उसका
हाँ,
है, नहीं आपने बहुत खुशी है कि आपने टेलीग्राफ का नाम लिया।
चैनल देखिए,
भाषा एक बहुत दिलचस्प बात है, टेलीग्राफ तो करता है, हैं?
लेकिन एबीपी
मगर एबीपी न्यूज को देखिए, दोनों का फर्क देखिए।
क्यों देखिए उसकी वजह है,
नहीं
हाँ हाँ
उसकी वजह है कि हिंदी के लोग को, हिंदी लोग जो है ना आपका यूपी, बिहार, राजस्थान, मध्य प्रदेश, उसको देखने, उसको उसका जो दर्शक वर्ग है, श्रोता जो है, उसको चाहिए कि भारतीय जनता पार्टी की या हिंदुत्व को मजबूत करने वाली जो राजनीति
हम्म हाँ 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 हम्म हम्म
नहीं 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 नहीं, मैं इस
है,
नहीं
बात से नहीं,
इसके लिए एबीपी को
नहीं नहीं,
देखिए
सामने लाता है।
मैं मैं उस संस्था में काम कर चुका हूं, मैंने उस सर, उस संस्था का पतन अपनी आंखों से देखा है।
सारे नहीं, सारे हिंदी नहीं नहीं अभिसार
अगर अगर आप सामान्य पत्रकारिता करें जहां आप बुनियादी सवाल पूछें तो चलेगा। मैं नहीं भूला हूं कि मैंने सिर्फ इतना सवाल किया था भाषा कि भाई सुल्तानपुर में एक ट्रेडर को आपने पर गोली मार दी, दो दिन पहले प्रधानमंत्री ने कहा था कि यूपी में आइए इन्वेस्ट कीजिए, सिर्फ इतना कहने के लिए कि भाई प्रधानमंत्री ने तो ये वादा किया था, मुझे पंद्रह दिन की छुट्टी पर भेज दिया गया था।
जी नहीं, और मैं उर्मिलेश जी की बात
तो
नहीं, आप लोगों ने पूरी बात,
से इसलिए सहमत नहीं, उर्मिलेश जी
हाँ
मेरी पूरी बात आप लोगों ने सुनी नहीं, मैं क्या कहना चाहता था।
एक एक चीज नहीं, मैं नहीं नहीं एक चीज मैं कहना चाहती हूँ
जो एक सेकेंड,
हाँ
जी जी,
जो यूपीए रिजीम में आप जो कह रहे हो ना कि मीडिया थोड़ा सा बेहतर था, ये बात सही बेहतर था, मैं कह रहा हूँ, मैं वही बात कह रहा हूँ।
हाँ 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 नहीं काफी बेहतर था सर। हाँ हाँ हाँ
लोकतंत्र भी बेहतर था उर्मिलेश जी।
थोड़ा सा थोड़ा सा मुझे भी कहने दीजिए आप लोग, दोनों आदमी।
हाँ
देखिए, मेरा ये कहना है कि यूपीए रिजीम में या कभी भी जो सरकारें आमतौर पे जिनके अंदर लचीलापन होता है, एक नेता, एक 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 विचारधारा, एक ही एकत्व जहां नहीं होता है, जहां एक तरह से बहुलतावाद होता है, वहां पर आप देखेंगे कि डेमोक्रेसी के लिए जगह होती है।
हम्म हम्म हम्म
आप देखिए यूनाइटेड फ्रंट की सरकारें, जितनी बेहतरीन सरकारें अगर आप भारत में देखेंगे वे सारी गठबंधन की सरकारें हैं। लेकिन मीडिया ने क्या कहा, खिचड़ी सरकारें, जैसे लगता है कि गठबंधन खिचड़ी का नाम लो, वर्स्ट सरकारें। इस देश में सबसे बेहतरीन सरकारें हाल के वर्षों में गठबंधन सरकारें रही हैं, खासकर
ठीक है ठीक है। हम थोड़ा मुद्दे से भटक
देखिए,
इस क्षेत्र
रहे हैं, हम मुद्दे पे आते
एक चीज, एक चीज मैं कहना
और
हैं, मुद्दे पे।
चाहूंगी उर्मिलेश जी, एक, एक, एक चीज मैं
लोकतंत्र तभी अक्षुण्ण रहेगा।
हाँ।
अभिसार कहना चाहती हूं कि ये बात से मैं बिल्कुल इत्तेफाक नहीं रहती, रखती कि हिंदी बेल्ट यही देखना चाहती है, क्योंकि इसी हिंदी बेल्ट
हम्म।
देखना नहीं चाहता,
में सबसे
हाँ।
दिखाया जाता है।
बड़े पैमाने पर नहीं, सबसे बड़े पैमाने पर सारे यूट्यूबर्स चैनल्स, जो अनगिनत चैनल्स चल रहे हैं, जो सच्ची पत्रकारिता कर रहे हैं, उनको सबसे ज्यादा व्यूअरशिप मिलती है।
हाँ हाँ। हाँ। हम्म।
यानी लोग देखना चाहते हैं। हम यहाँ पर सिर्फ अंग्रेजी और हिंदी या मीडियम का फर्क नहीं है उर्मिलेश जी, मुझे एक बात बिल्कुल साफ लगती है कि इस मीडिया पर तुरंत अगर कंट्रोल नहीं किया जाए और इंडिया के तमाम लोग, इंडिया गठबंधन के तमाम लोग अभिसार जब यहाँ पे जाते हैं इन तमाम चैनल्स पे, और मैं यहाँ नाम लेके कहूंगी, चाहे वो रिपब्लिक पे जाते हो, चाहे टाइम्स नाउ पे जाते हो, चाहे जी पे जाते हो, और चाहे आपके जो तिहाड़ी चैनल वाले हैं उनके यहाँ जाते हो, तो उनके पास रखने की बात रखने की कोई जगह नहीं है, कोई स्पेस नहीं है, एजेंडा पहले से तय है।
हम्म। ठीक है। जी न्यूज पर भी जाते हैं, हाँ। हम्म हम्म हम्म। हाँ। हम्म।
अगर ये बायकॉट नहीं किया इस समय, क्योंकि चुनाव का बिगुल बज चुका है, सारी तैयारी है, तब तक इन पर प्रेशर नहीं पड़ेगा, क्योंकि डिबेट डिस्कशन के लिए इनको चाहिए।
हम्म। ठीक है। हाँ। मैं मैं उर्मिलेश जी यहां जो भाषा कह रही है कि भाई बॉयकॉट जरूरी है, मैं ये कह रहा हूं कि ये स्टेप बाय स्टेप करने का वक्त रह गया है। आपको तुरंत कदम उठाइए, आप चैनल्स आइडेंटिफाई कीजिए जहां पर जहर उगला जाता है, जहां झूठी खबरों का प्रचार प्रसार होता है, जहां चैनल दंगाई हो गया है। और मैं दंगाई शब्द पूरी जिम्मेदारी के साथ इस्तेमाल कर रहा हूं क्योंकि आप जानते हैं मुकेश अंबानी के न्यूज चैनल के उस पत्रकार के खिलाफ दंगा भड़काने को लेकर केस है। तिहाड़ में ये लोग वक्त बिता चुके हैं। और बताइए वो कर्नाटक कर्नाटक में कितना कितना झूठ, कितना बड़ा झूठ।
और वो जो तिहाड़ी वाले हैं, कर्नाटक वाली खबर, उसमें भी हिंदू मुसलमान कर दिया आपने एक सरकार की योजना पर।
मैं अपने दर्शकों को बता दूं, मुद्दा यह था कि आज तक का एक एंकर, उसने बाकायदा प्राइम टाइम में खबर की जिसमें झूठ बोला कि कर्नाटक सरकार अब सब्सिडी सिर्फ माइनॉरिटीज को दे रही है, जबकि न सिर्फ माइनॉरिटीज को, एस सी एस टीज को और पिछड़े वर्गों को भी। तो यहां तो झूठ है, यहां दंगा भड़काना है। तो आपको नहीं लगता कि सिर्फ बॉयकॉट के अलावा take a strong step, cut the financial funding?
देखिए, मैं इसीलिए कह रहा हूं कि इससे ये संस्थागत समस्या है भारतीय मीडिया की, ये इंडिविजुअल की समस्या नहीं है।
Hmm hmm
आप बाइकआउट कर लीजिए फिर भी मीडिया में नफरत रहेगी, मीडिया में गड़बड़ियां रहेंगी।
hmm hmm
और ये 2013 या 12 में पार्लियामेंट ऑफ इंडिया की एक स्टैंडिंग कमेटी की रिपोर्ट आई थी।
hmm hmm
उस स्टैंडिंग कमेटी की रिपोर्ट में भारतीय मीडिया की जो चैलेंजेस हैं, उनकी जो समस्याएं हैं, कैसे इसको ज़्यादा डेमोक्रेटिक बनाया जा सकता है, कैसे वाइब्रेंट मीडिया एक इस, इसको आ, आ, ये बन सकता है, मीडिया के अंदर जो प्रॉब्लम्स हैं उनको कैसे दूर किया जा सकता है, इस पर ढेर सारे सुझाव थे।
hmm hmm hmm
एक भी सुझाव का इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुआ। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मिनिस्ट्री की वो स्टैंडिंग कमेटी की रिपोर्ट आज भी पार्लियामेंट में पड़ी हुई है।
हम्म
हमारा कहना है उस समय यूपीए रिजीम थी बाई चांस, इसलिए नहीं हुआ क्योंकि कोई मीडिया को देखता नहीं।
हाँ।
जब तक उनका काम हो रहा है मीडिया में सब ठीक है।
हम्म हम्म
ये सारे के सारे जो इनको नफरती एंकर बोल रहे हैं ना आप, इनमें से ज़्यादातर यूपीए रिजीम में भी थे।
हाँ।
वो उस समय उनका टोन अलग था थोड़ा, उस समय थोड़ा अलग ढंग से बोलते थे।
बिल्कुल। हम्म हम्म
फिर ये जब यूपीए, कल्पना कीजिए कल Congress रिजीम आ गई, कल्पना कीजिए थोड़ी देर के लिए,
हाँ हाँ।
तो इनमें से ज्यादातर जो हैं Congress के अच्छे मिनिस्टर्स के अच्छे दोस्त बन जाएंगे, सारे के सारे।
हम्म। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। मैं मैं इसकी हम्म हाँ
तो इसलिए यह संस्थागत समस्या है, ये इंडिविजुअल समस्या नहीं है, मालिकानों से जुड़ी समस्या है।
हाँ
क्योंकि देखिए कॉर्पोरेट ओनरशिप की भी बात है यहाँ पर,
और एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, मालिकानों से जुड़ी समस्या है।
भाषा यहां पर जो मुद्दा यहां पर साफ तौर पर दिखाई दे रहा है वो ये कि यहां पर मालिकाना वाला जो मुद्दे का जिक्र यहां पर उर्मिलेश कर रहे हैं, मतलब एक मिसाल देख लीजिए, अडानी के न्यूज चैनल एनडीटीवी को लेकर एक खबर आती है जहां पर यह बताया जाता है कि उनके संपादक ने अपने रिपोर्टर को कहा कि क्रिएट अ रकस। Rahul Gandhi के प्रेस कॉन्फ्रेंस में न्यूज लॉन्ड्री की खबर का हवाला मैं यहां दे रहा हूं। Congress ने भी उस पर बयान दिया और एनडीटीवी वो प्लेटफॉर्म है जिसने खूबसूरत पत्रकारिता की है, है ना, एक जमाने में, हां, एक मिसाल पेश की है उन्होंने, बेहतरीन पत्रकार वहां से निकले हैं।
एक नमूना पेश किया है। हम्म
तो यहां पर साफ दिखाई दे रहा है कि जैसे ही ओनरशिप बदलता है चैनल का स्वरूप बदल जाता है।
जी
चलिए माना कि एनडीटीवी अभी जहर नहीं उगल रहा है रिपब्लिक न्यूज जैसा, मगर कहीं ना कहीं वो सत्ता का एक एक्सटेंशन बन गया है।
हाँ, और देखिए इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि मीडिया खड़ा कहाँ है, मीडिया को जो ओन करने वाले लोग हैं, अंबानी हो अडानी हो, वो कहाँ खड़े हैं, क्या वे अपने ही सरकार के खिलाफ मामला करेंगे? नहीं। और इसलिए मुझे लगता है कि इंडिया गठबंधन ने ये जो कदम उठाया है अभिसार, ये बहुत जरूरी है, क्योंकि इस समय अगर आप एक्सपोज नहीं करेंगे, प्रेशर नहीं डलाएंगे, और साथ ही साथ मुझे लगता है कि अगर अगली बार, तो ये भी आप याद रखिए कि भारत में इस तरह के जो तमाम प्लेटफॉर्म्स हैं, वहीं से ये आवाज उठी थी, इंडिया गठबंधन और तमाम विपक्षी नेताओं को ये एड्रेस किया गया था।
हम्म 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 हम्म
आपको याद होगा छत्तीसगढ़ सरकार पर प्रेशर डाला गया था कि आप उस आयोजन से वापस आइए, नेटवर्क 18 का प्रोग्राम था जी, छत्तीसगढ़ वाला, छत्त जी हाँ, नफरती चैनल में।
ठीक है। हम्म नहीं, वो भी जिक्र कर दीजिए, छत्तीसगढ़ ने विज्ञापन दिए हुए थे सुदर्शन न्यूज में, नफरती चैनल।
तो मुझे लगता है ये बहुत जरूरी है, तुरंत एक बड़े पैमाने पर मीडिया पॉलिसी आनी चाहिए, और निश्चित तौर पर अगर सरकार बदलती है तो ये हमारी और आपकी जिम्मेदारी होगी उर्मिलेश जी,
ठीक है, हम्म ठीक है,
नहीं, मेरी जिम्मेदारी नहीं होगी, सरकार में हमारी बात सुनी ही नहीं जाती।
सबकी जिम्मेदारी होगी। नहीं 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 नहीं, मैंने कहा ये हमारी जिम्मेदारी होगी कि मीडिया की जो स्ट्रक्चरल डेफिशिएंसी है, जो गड़बड़ियां हैं, उन पर हम सवाल उठाएं और हस्तक्षेप करें।
हाँ ठीक है, ठीक है। और अब हम रुख करेंगे अपने तीसरे और अहम मुद्दे का। Shahrukh Khan की फिल्म Jawan रिलीज होती है जो ताबड़तोड़ तमाम बॉक्स ऑफिस रिकॉर्ड्स को तोड़ देती है, मगर उस फिल्म के अंदर राजनीतिक संदेश भी है जहां शाहरुख इस बात को लेकर अपील करते हैं कि जो लोग नफरत की राजनीति करते हैं उन्हें वोट मत दीजिए। डॉक्टर कफील खान ने जिस तरह से चुनौतियों का सामना किया था, एंसेफलाइटिस से बच्चे जिस तरह से जिनकी मौत हुई थी उसका जिक्र है, और यही नहीं क्रोनी कैपिटलिज्म किस तरह से उद्योगपति भारत के नेचुरल रिसोर्सेज का हनन कर रहे हैं, उसे एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, उसका भी जिक्र है। अब इस मुद्दे को लेकर BJP और Congress भी आमने सामने आ गई हैं। मसलन अपने स्क्रीन पर आप देखिए किस तरह से मध्य प्रदेश में आप देख सकते हैं BJP निशाना साध रही है, करप्शन का हैवान बता रही है कमलनाथ को, और दूसरी तरफ Congress जो है वो BJP पर निशाना साध रही है। शाहरुख के गेटअप में उन्होंने शिवराज सिंह चौहान को पेश कर दिया है। भाजपा के विवादास्पद प्रवक्ता गौरव भाटिया तो यह भी कह रहे हैं कि दरअसल जवान जो है वो Congress पर हमला है, तो एक फिल्म को लेकर जो है पॉलिटिकल मैसेजिंग हो रही है। क्या है इस मुद्दे का पंच? शुरुआत करेंगे उर्मिलेश जी के साथ।
देखिए, मैं समझता हूं कि फिल्में, सिनेमा का अपना एक बहुत बड़ा सामाजिक रोल है और समाज की जो सच्चाई है, समाज की जो समस्या है, सिनेमा को उसको सामने रखना चाहिए, रिक्रिएट करना है। सिनेमा का काम क्या है या साहित्य का काम क्या है? यथार्थ का रिक्रिएशन है। और ये काम आज अगर सिनेमा कर रहा है तो ये हमारे भले के लिए है, जो नहीं कर रहा है समझ लीजिए समाज का नुकसान कर रहा है।
भाषा, क्या है इस मुद्दे का पंच?
अभिसार, मुझे लगता है कि जवान के जरिए जो मैसेज दिया गया है और जिस तरह से उस पर राजनीति हो रही है, वह बता रहा है कि जवान में आज के दौर के सुलगते हुए सवाल हैं, वे सवाल जिनसे कोई भी पॉलिटिशियन बच नहीं सकता है। और यह समझना जरूरी है कि देश का दर्शक सीरियस सवालों पर पॉपुलिस्टिक फिल्में देखने के लिए तैयार है। बॉलीवुड को हिम्मत दिखानी चाहिए जो जवान में दिखाई गई है। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
बिल्कुल सही कहा आपने भाषा कि बॉलीवुड को हिम्मत दिखानी चाहिए, और उर्मिलेश ने जो बात कही कि फिल्मों को समाज का आईना होना चाहिए, बॉलीवुड को और हिम्मत दिखानी चाहिए। अगर आप दक्षिण की मसाला फिल्मों पर आधारित पठान और जवान बनाते हैं तो दक्षिण में जय भीम जैसी फिल्में भी बनती हैं, जन गण मन जैसी फिल्में भी बनती हैं, जो समाज को आईना दिखाती हैं, नफरती राजनेताओं को कटघरे में रखती हैं। बॉलीवुड है उतनी हिम्मत भी यहां पर दिखाएगी। मेरे ख्याल से बहती गंगा में इस वक्त भाषा हर कोई हाथ धोना चाहता है। अब बताइए, भाजपा ये कह रही है कि जवान जो है वो Congress पर हमला है, जबकि आप जानते हैं डॉक्टर कफील वाला इंसिडेंट का वहां पर जिक्र है। और भाजपा ऐसा इसलिए कर रही है क्योंकि वो दो फिल्मों के जरिए सक्सेस टेस्ट कर चुकी है।
जी।
Kashmir Files, जिसको प्रमोट खुद प्रधानमंत्री ने किया, केरला फाइल्स एक निहायत ही झूठी फिल्म, क्योंकि उन्होंने अदालत में माफी मांगी थी, बत्तीस हजार नहीं तीन लड़कियां आईएसआईएस के चंगुल में फंसी थी।
Kashmir Files,
तो भाजपा उस प्रोपेगेंडा को समझती है, इसलिए जवान की सफलता से नर्वस है।
जी। और देखिए, नर्वस होना बहुत स्वाभाविक है, क्योंकि इससे पहले पठान पर भी उन लोगों ने बहुत, मतलब उन लोग जब मैं कह रही हूं तो उनकी जो पूरी ब्रिगेड है, नफरती ब्रिगेड, वो उतरी थी।
हाँ,
लेकिन इस बार उनको लग गया कि जवान को छूने में बहुत डर है, क्योंकि जवान को छुएंगे तो उनका हाथ जलेगा।
हम्म हम्म
और जिस तरह से पॉलिटिकल मैसेजिंग है इस फिल्म में, आप देखिए Arvind Kejriwal कह रहे हैं कि भाई जवान में कहा गया है कि आप शिक्षा की बात, हम शिक्षा दे रहे हैं।
हम्म हम्म हाँ।
तो ये बहुत इंटरेस्टिंग सीन है कि Congress भारतीय जनता पार्टी, आम आदमी पार्टी, ये सारे के सारे लोग इसी फिल्म पर, इस फिल्म में सुलगते हुए सवाल है अभिसार, जिसको इग्नोर करना सबके लिए मुश्किल है।
हम्म हम्म। हम्म।
लेकिन सबसे हैरानी की बात है कि भारतीय जनता पार्टी भी कोशिश कर रही है कि आ, इस गंगा में वो हाथ धो ले, लेकिन बहुत मुश्किल हो जाएगा क्योंकि जो कफील वाला मामला है और उससे भी बड़ा मामला अभिसार, जहां पे वो स्क्रीन पर आके कहते हैं कि आप जब वोट देंगे तो क्या आप ये सोचेंगे, ये सोचेंगे, ये सोचेंगे, वो बिल्कुल मोदी जी की मन की बात का आ, एक काउंटर जैसा सीन दिखाई देता है मुझको।
हम्म। हाँ। हाँ। बिल्कुल। हाँ। सही बात। यहां पर उर्मिलेश जी, भाजपा इस सॉफ्ट प्रोपेगेंडा की ताकत को समझता है। यही वजह है कि खुलेआम Kashmir Files जैसी फिल्म, जो एक मेरे हिसाब से एक डिसऑनेस्ट फिल्म थी, अगर आपको आ, फिल्म के अंदर ये बताया गया है भाई कश्मीरी पंडितों की प्रॉब्लम जो कि है एक समस्या है, मगर दूसरी तरफ फिल्म में इतनी हिम्मत भी नहीं है ये पूछ सके कि जिन लोगों ने कश्मीरी पंडितों पर वोट हासिल किए थे वो क्या दोबारा गए उन कश्मीरी पंडितों के दर्द को संबोधित करने। भाजपा इस प्रोपेगेंडा में माहिर है, Godi Media इनके हाथ में है, फिल्म इंडस्ट्री को भी कहा जा रहा है। और मैं अपने दर्शकों को बता दूं, कई प्रोडक्शन हाउसेस को यह कहा गया है, और मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं कि अगर आप पांच फिल्में बनाएं तो एक फिल्म हमारे प्रोपेगेंडा में होनी चाहिए, और फिर उनको इनाम भी मिलता है राष्ट्रीय पुरस्कारों के जरिए। यह तो अप्रत्याशित है, ऐसा मेरे ख्याल से कभी भारतीय इतिहास में हुआ नहीं, फिल्म इतिहास में हुआ ऐसा कभी?
देखिए अभिसार, आपने एक ऐसा सवाल पूछा जिसमें मेरी काफ़ी जानकारी है थोड़ी बहुत, और जिस तरह टीवी पुरम में आपके दोस्त हैं वैसे ही बॉलीवुड में मेरे भी कई दोस्त हैं, टीवी पुरम में तो है ही हैं, और बॉलीवुड में कई ऐसे दोस्त हैं मेरे जो स्क्रिप्ट राइटर हैं अच्छे, कुछ एक जो हैं जो अच्छे प्रोड्यूसर्स के साथ काम करते हैं, कुछ डायरेक्टर्स में हैं।
हाँ, हाँ। हम्म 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 हाँ।
मेरे एक बहुत अच्छे दोस्त ने जो काफ़ी रिप्यूटेड हैं और स्क्रिप्ट राइटर हैं बॉलीवुड में, उन्होंने मुझे एक बड़ी सनसनीखेज घटना की जानकारी दी कि मैं नाम नहीं लूंगा, RSS के एक टॉप लेवल का पदाधिकारी, दो साल पहले की बात है, मुंबई में उन्होंने एक मीटिंग बुलाई और उस मीटिंग में, और मैं जब ये बात कह रहा हूं आपके मन से तो ये बिल्कुल प्रामाणिक है,
हम्म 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 हम्म
उस मीटिंग में जितने प्रोड्यूसर, डायरेक्टर, महत्वपूर्ण फिल्म एक्टर्स वगैरह ऐसे लोगों को बुलाया गया था, चुनिंदा लोगों को, और उसमें बाकायदे ब्रीफिंग की गई, ब्रीफ किया गया लोगों को कि कैसे बॉलीवुड का कैरेक्टर को चेंज किया जाना चाहिए, इसे देशभक्ति ओरिएंटेड बनाया जाना चाहिए।
हम्म हम्म
मानो इसके पहले देशद्रोह ओरिएंटेड था। <laughs> हा?
नहीं, वो प्रोपेगेंडा चलता है, बिल्कुल।
और हाँ, और और बाकायदे हिंदुत्व के साथ सो कॉल्ड कल्चर अपनी जो है उसको ग्लोरीफाई करने के नाम पर। अब सवाल इस बात का है कि अगर कोई सवाल उठाता है कि कल्चर तो श्याम बेनेगल की फिल्मों में भी है, कल्चर तो ऋत्विक घटक की फिल्मों में है, कल्चर तो मृणाल सेन की फिल्मों में है, तो आप क्या कहेंगे? मेरा ये कहना है कि अगर कोई समाज को दिखा रहा है अपनी फिल्मों में, सच्चाई दिखा रहा है, कल्चर दिखा रहा है, सोसाइटी के कॉन्ट्रडिक्शन दिखा रहा है, आप कहेंगे जाति का सवाल क्यों खड़ा कर दिया फिल्म में?
हम्म
अरे भाई, जाति समाज की ऐसी एक असलियत है तो क्यों नहीं दिखाएगा?
हम्म हम्म हम्म
आप चाहोगे जो ऊपर से आप बता रहे हो बॉलीवुड को कि कैसी फ़िल्में बनाओ, वो आप नहीं चाहोगे कि कश्मीर की सच्चाई उन फ़िल्मों में आवे। आप चाहोगे कि कश्मीर में सिर्फ़ नफरत फैलाने का एजेंडा आए। तो ये हाल के वर्षों में बाकायदा बॉलीवुड में इन्फिल्ट्रेट किया गया है ताकि वहाँ कलाकारों की न चले, ऊपर आप कुछ इंजेक्ट करें, उसके आधार पर नए लोगों को आप पैदा करें,
और मुझे लगता है जवान इसका जवाब है।
हाँ बिल्कुल हाँ
इन्वेस्टमेंट आप दिलवाएँ, प्रोपेगेंडा दिलवाएँ और अवार्ड भी दिलवाएँ।
और देखिए नहीं लेकिन
ठीक है, मैं अब मेरे नहीं,
इस तरह।
लेकिन तभी जी जी
वक्त वक्त इतना ही मेरे पास। और जाते जाते मैं एक बात कहना चाहूंगा, आपने जिस बैठक का यहां जिक्र किया, मैं एक और घटना का जिक्र करना चाहूंगा, और ये तवलीन सिंह ने इस बारे में कहा था। तवलीन सिंह ने कहा था कि एक इंडिया टुडे का कार्यक्रम था और मंच पर Shahrukh Khan थे, उनके साथ RSS के एक अधिकारी थे, उन्होंने नाम नहीं लिया उनका, और उस RSS के अधिकारी ने शाहरुख के इस समारोह के बाद कहा था कि हम जब सत्ता में आएंगे, या शायद सत्ता में थे, इन तीनों का इलाज हम करेंगे। और फिर आपने देखा किस तरह से आमिर खान पर निशाना साधा गया, किस तरह से Shahrukh Khan के बेटे को नहीं बख्शा गया, उनकी फिल्मों के बॉयकॉट की
Shahrukh Khan के बेटे का।
जी, खान गैंग बोलते हैं।
बात, उन्हें देशद्रोही बताना, और हाँ, और समानांतर तौर पर फिर आपने देखा कि आम काट कर या चूस कर खाने वाले अक्षय कुमार के सवालात के सामने अजय देवगन का प्रोपेगेंडा था और इनकी फिल्मों का एक सॉफ्ट प्रोपेगेंडा आप लगातार देख रहे थे। तो आपने बिल्कुल वाजिब बात कही, मगर यह और भी ज्यादा खतरनाक है क्योंकि ये लोग समझते हैं कि इन फिल्मों का इस्तेमाल हम लोग वोट्स बटोरने के लिए किस तरह से कर सकते हैं।
लेकिन जवान इसीलिए जवाब है अभिसार, इनकी सारी जो कोशिशें हैं उसमें इतनी पावरफुल फिल्म, एक मसाला फिल्म है ये सौ फीसदी, लेकिन राजनीतिक संदेश के साथ है, जिसको बायकॉट आज की तारीख में इनका प्रचार तंत्र भी नहीं कर पा रहा।
हाँ बिल्कुल ठीक है, ठीक है, चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया भाषा और उर्मिलेश आपका India Ki Baat में।
ये ताकत है बॉलीवुड की।
बस इतना ही। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत और इस कार्यक्रम को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाइए। नमस्कार।